वेल आप भी credit card के limit को bank account में transfer करना चाहते हैं तो यह video आपके लिए है क्योंकि इस उड़र में मैं आपको एक trick बताने वाला हूँ जिसकी help से आप अपने credit card के limit को free of cost में bank account में transfer कर पाएगे बट उसका कुछ conditions होंगे जो कि आपको fulfill करने पड़ेंगे तब ही आप free of cost में कर पाएगा अधर्विस आपको यहाँ पा चार्जस पे करने पड़ते हैं तो क्या है वो condition कैसे आप अपने limit को transfer कर पाएगे free of cost में complete information के लिए video में last तक बने रहेगा चैनल पर नहीं हो है तो subscribe प इसके लिए आपको एक application को transfer करने के लिए कई सारे application मार्केट में अल्रेड़ी अवलेवल है लाइक हम बात कर लें पी टीम की चार्डस लेना शुरू कर चुके है जो प्लेट फारा फी लगता है वो तो लगता ही है उसके इलावा जो credit card है जिस bank का वो भी आप से चार्डस लेती है तो मैं तो आपको यह बिल्कुली स्रेश नहीं करूँगा कि आप अपने credit card के through rent transaction कीजिए तो इस video में हम दूसरे method के बात करने वाले हैं इसमें भी बहुत सारे application आते हैं जो कि कुछ free होते हैं कुछ paid भी होते हैं तो हम बात कर रहे हैं free वाले के तो इसके लिए आपको एक application के जोट पड़ेगे जिसका नाम है Pais application जो की playstore पर आपको इजली मिल जाएगा साथ है इसका download link description में दे दूँगा वहां से आप install करते हैं तो आपको extra benefit मिलने वाला है क्या benefit मिलेगा वह मैं आपको वीडियो में आगे दिखाने वाला हूं तो बिना skip की हुए अखिर तक बने रहेगा इस application को download करेंगे और यहां पर आप अपना sign up complete करेंगे mobile number email ID वगरा दे कर KYC यहां पर must करना पड़ेगा बिना KYC के आप अपने limit को transfer नहीं कर पाएगे KYC करना बहुत ज्यादा easy है आप अपने अधार card के through KYC कर सकते हैं और एक चीज़ का खास ख्याल रखेंगी जब आप यहां पर registration complete करेंगे ना उस time भी आप अपने अधार number में जो link mobile number है उसी number से sign up complete कीजिएगा ताकि आपको KY KYC में असानी हो जाएगी तो जैसे ही आपका account fully verified हो जाएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का जो page है open हो जाएगा पाइस का यहां पर आप देख सकते हो beneficiary add है मेरा पहले से ही आप first time में आऊ गुना तो यहां पर जो make payment का option दिख रहा है ना यह वल option आपको देखने को नह सकता है तो मैंने already कर रखा है मैं उसे select कर लेता हूँ तो मैंने इसे select किया यहां पर pay now option को click करेंगे next page में आपको amount enter करना है कि आप कितना transfer करना चाहते हैं अभी हमने यहां पर 35,000 टाइप कर दिये हैं उसके बाद यहां रिमार्क्स में चाब तो कुछ लिख सकते हो नहीं लिखना है तो छोड़ देजेगा कोई दिकत नहीं optional है यहां टूड़ वेल अप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो यहां पर आपके सामने तीन option शो करेंगे जिसमें instantly जिसमें service fee जो है 563 रुपीस का लग रहा है और जो कि payment जो है एक second में आपकी account में credit हो जागा अगर आप इ तो अब ही मैं आपको दिखाने के लिए टूड़ वाले option को select करूंगा और यहां पर अभी आप देख सकते हो जो charges लग रहा है service fee, GST, कितना लग रहा है, final amount कितना बना है वो सब आपको देखने को मिल चाहेगा, confirm बाले option पर click करेंगे और अब आपको यहां पर use rewards का option देखन आपकी cash में हो सकता है कि यहां पर rewards ना हो या कम पड़े हो, तो जितना पड़ा होगा उसे के हिसाब से आप यहां से money transfer कर सकते हैं, मैं आपनी बात करूं तो मेरे पास अभी 606 rewards कैसे हुए यह मैं आपको बता देता हूं, तो जैसे कि मैंने आपको वीडियो को starting में बोला थ सकते हैं, तो उसके लिए भी आपको rewards मिलते हैं, तो इस तरह से आप यहां पर जितना चाहे उतना rewards earn कर सकते हैं, और इस application के तुरू free or cost में money को transfer कर सकते हैं, तो मैं अभी इस apply वाल option पे click करके apply कर देता हूं, और उसके बाद में यहां पर change card वाल option पे click करके, आप चाहो तो इस card के अलावा, दूसरे card को भी add कर सकते हैं, जो भी आपके name पर होंगे, card add करना भी बहुत ज़्यादा easy है, आप enable quick payable option पे click करेंगे, card के details से यहां पर submit करेंगे, और आपका card यहां पर add हो जाएगा, तो अभी मैं card add नहीं कर रहा हूं, इस card को select कर लेता हूं, और payable option पे click कर देता हूं, यहां पर मुझे अपना जो CVV है, वो enter करना पड़ेगा और proceed करना पड़ेगा, इतना करते ही, मेरे register mobile number पर जो इस card के साथ में, जो register mobile number है, उस पर एक OTPRC हो चुका है, उसे मैं enter करके submit कर देता हूं, इतना करती ही payment जो है initiate हो जाएगा, और यह जो पैसा है, जो मैंने आपको timing दिखाई थी, तो इस time तक मेरे account में credit हो जाएगा, so application trusted है, मैंने इस application के जरीए काफी जारे transaction पहले भी किये हुए है, तो आपको अगर ज़रूरत है अपने credit card के limit को में account में transfer करना तो आप इस trick का use कर सकते हैं, तो आप बहुत ही जल्दी आपको एक और new trick देखने को मिल जाएगा हमारे चैनल पर वीडियो आपसे मिस नहों, उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके notification bell को on करके रखिए, टेलिगराम ग्रूप के साथ में join करना मत भूलिएगा, क्योंकि जितने भी नए offer या update होंगे, सबसे पहले information आपको वही पर मिल जाती है, यह होप आज का यह वीडियो आपको पसंद आओगा, तो आपको हमारे यह वाला वीडियो भी जोरु से पसंद आगा, तो इसी भी जाकर देखे, मैं आप से मिलता हूँ उसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद बंदे मात्रम